एक गाँव में दो दोस्त रहा करते थे, मोटू और घसीटाराम। मोटू और घसीटाराम वे दोनों मिलकर चोरियाँ किया करते थे और हमेशा लोगों को परेशान किया करते थे। एक दिन वे दोनों घूमने के लिए शहर आते हैं और वह लोग शहर में एक लड़की को देखते हैं। वो लड़की अपने घर में अकेली होती है, लेकिन उसके पास बहुत सारा पैसा और सोना होता है। ये बात मोटू और घसीटाराम को मालूम पड़ जाती है। तो वे दोनों सोचते हैं, ये लड़की तो बहुत ज़्यादा अमीर है और मेरा मन कर रहा है इसके पास चोरी करने का। जब तक मैं इसके पास चोरी नहीं करूँगा तब तक मेरा मन नहीं भरेगा। इतना सोचकर वे दोनों एक प्लान बनाते हैं और आधी रात को उसके घर में चोरी करने के लिए जाते हैं। तभी पतलू उन दोनों को देख लेती है और कहती है, चोर चोर, कोई मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ, इतना कहती है। तभी मोटू कहता है, इसने हमें देख लिया है, हम दोनों को मिलकर इसे मारना पड़ेगा, तभी हम दोनों बचेंगे। इतना कहकर मोटू और घसीटाराम वे दोनों मिलकर बेचारी पतलू को मार देते हैं और उसके पास से उसका सब कुछ लूट लेते हैं और वे दोनों अपने गांव भाग जाते हैं। और यहीं पे पतलू एक भूतनी बन जाती है और वो सोचती है, उन दोनों को मैं नहीं छोड़ूंगी, उन्होंने मेरे पास से मेरा सब कुछ लूट लिया और उन लोगों ने मुझे जान से मार दिया, वे लोग के अंदर दया नहीं है और वे लोगों को जिंदा नहीं रहना चाहिए। इतना कहकर वो गायब हो जाती है वहाँ से और सीधा घसीटाराम और मोटू के सामने प्रकट हो जाती है और कहती है, तुम लोग मुझे छोड़ के कहाँ जा रहे हो, मैं तुम्हारा पीछा करूँगी और हमेशा तुम्हें परेशान करूँगी और मैं अभी तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। इतना कहकर वो उन दोनों को जान से मार देती है और अपना बदला ले लेती है।